बिहार की विकास शील इंसान पाठी आनि वी आईपी प्रमुक मुकेश सेनी के पिता जीतन सेनी की दर्भंगा में हुई नुशंग हत्याकान का पुलस ने 36 घंटे में बड़ा खुलासा कर दिया है पैसे के लेंदेन में जीतन सेनी की हत्या की गई है और मुख्य आरोपी की भी गिरफतारी हो गई है दर्भंगा में ही रेडिमेट कपड़ी की दुकान चलाने वाले काजमनसारी ने अपने साथियों के साथ जीतन सेनी की हत्या की है पुलिस मुख्याले के एजी जी जी जीते इंद्र सिंग गंगवार ने बताया कि प्रमुख आरोपी काजम अंसारी को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है उसने अपना आरोप सोईकार भी कर लिया है, पूरी घटना से जुड़े साक्षियों को इकत्र किया जा रहा है उसकी निशान देही पर अन्य आरोपितों की तलाश की जारी है, कुछ लोगों को हिरासत में भी लिया गया है पुलिस सूत्रों के अनुसार बात करें तो 40 वर्षे काजम अंसारी दर्भंगा के गंशियां पुर्धाना अंतरगच सुपॉल बजार का रहने वाला है उसकी कपड़े की दुकान है जो पुंजी के अभाव में काफी समय से बंध है वर्तमान में वो बेरोजगार है काजम ने अपनी जमीन गिर्वी रखकर तीन किष्टों में डेल लाग का कर्ज 4 प्रतिशत मासिक ब्याजदर्ट पड़ लिया था उसने पुलिस को दिये बयान में बटाया कि कर्ज की राशी चुकाने में वो समर्थ नहीं हो पा रहा था उसको लेकर 12 जुलाई को काजम नसारी अपने साथी मोहमत सितारे उर्फ छेदी के साथ जीतन से मिलने गया था जिस पर दोनों पक्षों के बीच काफी कहा सुनी हुई इसके पुष्टी सितारे और मृतक के भतीजे प्रमोच सेहनी ने भी की है बात ना बनने पार काजम अनसारी ने अपने कुछ साथीों के साथ मिलकर जीतन सेहनी से घर के काज़ाद जबरदस्ती चीनने की योजना बनाई घटना की रात काजम ने 10 से 11 बजे के बीच मृतक के घर के सामने वाली गली में रेकी की जो पास में लगी CCTV फुटेज में भी कैद है कि ये सुनिश्चित होने के बाद रात 11 बजे के बाद जीतन के घर से सब लोग चले गए काजम और उसके साथी रात लगभग डेड़ बजे घर के पीछे के दर्वाजे से गुसे इस दर्वाजे में अंदर का लॉख नहीं है और इस तरह से CCTV फुटेज सामने आया और देखा गया कि चार लोग पहले अंदर गए और फिर बाहर आया उसी बीच शायद हत्या की साज़श को अंजाम दिया गया है तो फिलाल के लिए जीतन जैमी मज़ा केस में सबसे बड़ा अपडेट है कि मुख्यारोपी इस मामले में गिरफतार हो गया है और उसने कई बड़े खुला से किये हैं तो आप इस पर क्या सोचते हैं नीचे दिये गई कमेंट सेक्शन में अपनिया भी जरूर्द है मैं थे आपके साथ वंचिका संग और आप देख रहे हैं ABP Live